Hi everyone, welcome to my world of flowers 763 tarot. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब ठीक ही होंगे गाइस। तो आज के हमारी नई pick a card reading है, आपके आसपास कोई बनावटी इंसान है, सच में आपके आसपास कोई बनावटी इंसान है भी या नहीं है, वही सब कुछ हम रीडिंग के थ्रू देखेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पर दो पाइल बनाई है, जिसमें फर्स्ट पाइल हमारी रहेगी green stone and second pile है वाइट एंड ब्लू स्टोन। दोनों पाइल के ऊपर आपको मेडिटेट करते हुए अपनी एक पाइल चूज़ करनी है। ये एक जनरल रीडिंग है, सभी बातें सभी के साथ Rasonate नहीं करेगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टाइम स्टैम्प दे रही हूँ, वहाँ जाकर आप अपनी पाइल देख सकते हो। आप मुझे इंस्टाग्राम, फेसबुक और ईमेल आईडी के थ्रू आसानी से पर्सनल रीडिंग ले सकते हो। इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, तो वहाँ से आपको सिर्फ मुझे मैसेज करना है किसी एक के ऊपर भी, तो मेरा व्हाट्सअप नंबर आपको मिल जाएगा। पचास रुपये से ही पर्सनल रीडिंग स्टार्ट होती है, तो बहुत सारे लोग मुझसे पर्सनल रीडिंग ले रहे हैं, तो आप भी आसानी से जुड़ सकते हो। अब लाइव सेशन बुधवार, गुरुवार और शुक्रवार तीनों दिनों में से किसी एक दिन होगा, शाम सात बजे से रात ग्यारह बजे के बीच में, तो आप आसानी से मुझसे जुड़ सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं गाइस। हाय एवरीवन, अब जिस किसी ने पाइल वन चूज़ की है ग्रीन स्टोन, तो चलिए देख लेते हैं कि क्या आपके आसपास कोई बनावटी इंसान है। पाइल वन जिस किसी ने भी चूज़ की है, डिवाइन यूनिवर्स बताइए क्या उनके आसपास कोई बनावटी इंसान है। आप मुझसे पर्सनल रीडिंग बहुत आसानी से ले सकते हो। पचास रुपये से स्टार्ट होती है, बहुत सारे लोग मुझसे पर्सनल रीडिंग ले रहे हैं, तो आप भी आसानी से मुझसे जुड़ सकते हो। इसके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इंस्टाग्राम, फेसबुक और ईमेल आईडी की लिंक दी गई है, तो वहाँ से किसी एक के ऊपर भी आप मुझे मैसेज करेंगे तो आसानी से आपको मेरा व्हाट्सअप नंबर मिल जाएगा। और आपको ऑनलाइन पेमेंट करना है गूगल पे या पेटीएम या फ़ोनपे के ज़रिए। चलिए देखते हैं pile one, faith, perception, mysticism, okay, confusion, trickery, passion, vanity, okay, complacency, wisdom. Bottom of the deck हमारे पास है एक्सेप्टेंस। ओके, यहाँ रखते हैं।
यहाँ से देखते हैं आप, pile one, regeneration, no place like home, why, okay, chop wood and observer. Bottom of the deck हमारे पास है लॉयल हार्ट। ओके, अब यहाँ जो साइन आए हैं वो है कैंसर, स्पाइसेस, स्कॉर्पियो परमानेंट है, एरीज, लियो, सेजिटेरियस की एनर्जी भी परमानेंट है। ये जो दो एलिमेंट मैंने बताए हैं वो पूरी तरीके से परमानेंट है, इसके मुताबिक ही रीडिंग आपकी रहेगी। अब यहाँ जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस की एनर्जी 80% है और टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन की एनर्जी आप ध्यान से देखो तो सिर्फ 50% ही है। तो यस, यहाँ हमारा सवाल है कि क्या आपके आसपास कोई बनावटी इंसान है? इसके लिए आपके लिए फर्स्ट ही कार्ड यानी फर्स्ट ही आंसर आया है यस कार्ड के मुताबिक कि आपके आसपास कोई बनावटी इंसान ज़रूर है, जिसके चलते यहाँ आपकी जो एनर्जी है वो बदलती रहती है। आप कोशिश करते हो अपने तरीके से, फिर भी ये बदलती क्यों रहती है, ये आपके मन में भी सवाल आता है कहीं ना कहीं। तो यस, आप भी सोच में पड़ जाते हो कि ऐसा क्यों होता है। तो यहाँ आपको लेकर मैं यहाँ यही कहूँगी कि थोड़ी बहुत आपके लिए बात कहना चाहती हूँ। आप किसी को अपनी बातें बहुत आसानी से नहीं बताते होंगे, चाहे आपके फ्रेंड्स हो, आपके आसपास के लोग हो, उनको अपनी बातें, अपनी चीज़ें अपने तक ही ज़्यादा सीमित रखना पसंद करते हो। ज़्यादा उनके साथ इंक्लूडिंग होना है लेकिन अपनी बातों को ज़्यादा शेयर नहीं करनी है, वो आपको बहुत अच्छे तरीके से पता है। हाँ, आपके कुछ अपने लोग होंगे, उनके साथ ज़रूर शेयर करते हो क्योंकि उनके ऊपर आपको भरोसा है, लेकिन जिनके ऊपर आपको बिल्कुल भी भरोसा नहीं है उनके साथ आप अपनी बातें शेयर नहीं करते हो। आपके जीवन में गिने चुने लोग ही होंगे जिनके साथ आप अपना एक अच्छा क्वालिटी टाइम बिताते होंगे, वो भी यहाँ है। यहाँ अभी आपकी एनर्जी की बात की जाए तो अभी आप एक सोच समझ कर चलने वाले पर्सन हो, चाहे आप उम्र में छोटे हो या बड़े हो, लेकिन आपने दुनिया से इतना ज़रूर सीख लिया है कि यहाँ कोई किसी का नहीं है। जो आपकी एनर्जी से यहाँ आ रहा है कि सभी लोग मतलबी है, सेल्फिश है, अपने बारे में सोचते हैं, हमारे बारे में कोई नहीं सोचता है, खुद सभी को अपना बेनिफिट ही प्यारा है। ये सब कुछ अब आपके दिलो दिमाग में कहीं हद तक आ चुका है, क्योंकि पहले आप बहुत अच्छे थे, पहले आप इतने अच्छे थे कि लोगों के साथ आपका एक इतना अच्छा घुलना मिलना था, लोगों के साथ इतने अच्छे तरीके से आप बातचीत करते थे, सामने से बुलाते थे, आपका एक टोन में भी इतना ज़्यादा बदलाव आ चुका है। पहले आपका टोन जो था वो बहुत ही स्मूथ था, बहुत ही आसानी से लोगों के साथ बोलना, हंसना, मुस्कुराना, कुछ कह देना, सुन लेना, एक बहुत ही नेचुरल वे था पहले। लेकिन जैसे जैसे आपने अपने जीवन को समझा वैसे वैसे आप धीर गंभीर होते चले गए और अभी आप एक बहुत ही एक सूझबूझ और टैलेंट से, चालाकी से, अपनी समझदारी से काम लेना जान गए हो, वो यहाँ है। अब यहाँ ट्रिकरी की एनर्जी है और यहाँ ऑब्जर्वर और विजडम की एनर्जी है। इसका मतलब ये होता है कि आपने बहुत कुछ ऑब्जर्व किया है अपने जीवन में, जिसके चलते आप बहुत कुछ सीखे हो। धोखेबाजी भी आपके जीवन में हो चुकी है। बहुत सारे लोगों के साथ आप, आपके खुद के फ्रेंड से आपने धोखा खाया है, आपके अपने परिवार के लोगों से भी आपने धोखा खाया है, ये भी यहाँ नज़र आ रहा है। इस वजह से ही मैंने आपको स्टार्टिंग में ही आंसर बता दिया है कि यस, आपके जीवन में कोई बनावटी पर्सन है। ये जो बनावटी पर्सन को लेकर अब मैं कहना चाहती हूँ कि वो कहीं ना कहीं आपकी बातों को जानने की कोशिश करता है, क्योंकि जो मैंने कहा आपका स्वभाव अब सभी लोगों के साथ शेयरिंग करने का तो नहीं रहा है, जिसके चलते ज़्यादा से ज़्यादा वो आपके जीवन को लेकर जानने की कोशिश करता रहता है, लेकिन उनको ज़्यादा पता नहीं चल पाता है, क्योंकि बहुत सारी बातें आपके तक ही सीमित है। ज़्यादातर आपने अपने फ्रेंड्स को भी हल्की फुल्की बातें ही बताई है, सभी बातें अपने दिल तक रहती है। आपकी फैमिली को भी आपकी बहुत सारी एक छोटी छोटी खास स्पेशल बातों के बारे में बिल्कुल भी नहीं पता है, वो यहाँ नज़र आता है। यहाँ क्लम एक कंप्लेसेंसी की जो एनर्जी आई है वो यहाँ यही दिखाती है कि कहीं ना कहीं आप हर्ट भी हुए हो, दुखी भी हुए हो, जिसके चलते आपने अपने मन को अपनी ओर कर लिया है। जो ठीक लगता है वो करते हो, अपने जीवन को एक स्पेशल जोन में आपने बना दिया है और जिसमें आप खुश भी हो, अपने मुताबिक लाइफ को एंजॉय भी कर रहे हो और अपने मुताबिक आगे भी बढ़ रहे हो और संतुष्ट भी हो। ये संतुष्टि की एनर्जी है कि कहीं ना कहीं अब सब कुछ मेरे बैलेंस में है, जो मैं चाहता हूँ वही होता है, ये है एनर्जी। तो यहाँ बनावटी जो पर्सन है वो आपको लेकर बहुत कुछ जानने की कोशिश करता है, लेकिन उनको कुछ पता नहीं चलता है, जिसके चलते वो कहीं ना कहीं आपके आसपास के लोगों से भी आपकी बात जानने की कोशिश करता है, लेकिन वो नहीं पता चल पाता है। वो आपके जीवन में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ एक जिस वजह से आपके बारे में नहीं जान पाने की वजह से वो आपकी फैमिली के थ्रू कुछ ना कुछ प्रॉब्लम क्रिएट करता रहता है आपके जीवन में, जिसके चलते आपके जीवन में प्रॉब्लम क्रिएट हो। लेकिन यहाँ प्रॉब्लम क्रिएट होती हुई नज़र नहीं आ रही है क्योंकि आप बहुत ज़्यादा अवेयरनेस में आ चुके हो। आपके लिए लास्ट कार्ड आया है कन्फ्यूज़न, विजडम और ट्रिकरी। ये तीनों का कॉम्बिनेशन ये दिखाता है कि अब आप किसी के ऊपर भरोसा नहीं करोगे। अब आप किसी के ऊपर आंख बंद करते हुए कभी भी कुछ भी किसी भी तरह की डील भी नहीं करोगे और अपनी बातें भी शेयर नहीं करोगे। अब आप बहुत ही ज़्यादा कॉन्शियस इंसान बन चुके हो और अपनी इंटेलेक्चुअल का ही इस्तेमाल करते हुए आगे बढ़ते हो और बहुत ही लोगों के साथ आपका घुलना मिलना बहुत ही आसान होता है जो यहाँ नज़र आता है। लेकिन अपनी बात कौन सी नहीं बतानी है इसके बारे में बहुत अच्छे तरीके से आपको पता है। और जब मैंने कहा गिने चुने लोग ही आपके जीवन में फ्रेंड्स है, उनको ही आप बताते हो और उनको भी ज़्यादा अपनी बातें शेयर नहीं करना ही पसंद करते हो, अपने तक ही ज़्यादा से ज़्यादा सीमित रहता है। इस वजह से यहाँ बीच में कार्ड आया है भाई कि यहाँ ये जो बनावटी पर्सन आपके जीवन में है वो सोच में पड़ गया है कि आप क्यों ऐसा कर रहे हैं, आप इस तरह से क्यों हैं। लेकिन वो चाहे कुछ भी सोचे आपको लेकर, लेकिन आप अब नहीं बदलेंगे। मैं क्यों बदलूं? किसी ने कभी भी मुझे जहाँ सपोर्ट करना चाहिए था मुझे नहीं सपोर्ट किया, तो मैं क्यों बदलूं अब? अब आप इस तरीके की एनर्जी में आ गए हो। ऑब्जर्वर, आप बहुत ज़्यादा ऑब्जर्व करते हुए चलते हो। आप सर से पैर तक किसी इंसान को देखोगे और फिर उनके साथ बातचीत करोगे और बातचीत की तौर तरीके में भी आपको कुछ डाउट नज़र आएगा तो आप उनसे डिस्टेंस मेंटेन करोगे। उनकी हलचल से, उनके हाव भाव से, उनके लुकिंग वाइज किसी भी तरह आपको कुछ भी प्रॉब्लम नज़र आई तो आप उस इंसान से दूर रहना ही पसंद करोगे। लेकिन आप ध्यान से देखोगे कि कोई इंसान आपकी आंखों में आंखें डालकर बातचीत कर रहा है और एक बहुत ही विश्वास की भावना दे रहा है तो भी पता चल जाएगा कि इस इंसान के ऊपर कहीं ना कहीं भरोसा किया जा सकता है। फिर भी आप उनको तीन चार दिन देखोगे, मिलोगे, फिर आप नोटिस करोगे कि इस इंसान के ऊपर हम मैं भरोसा कर सकता हूँ, तभी भरोसा करोगे, वरना बिल्कुल भी भरोसा नहीं करोगे। तो यस, पहले आप जिस तरीके के थे उसमें काफ़ी ज़्यादा बदलाव आ चुके हैं। आपके जीवन में जो बनावटी पर्सन है वो आपको लेकर जानने की कोशिश करता है, लेकिन उनको कुछ पता नहीं चलता है। फिर भी वो कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ गड़मठल या कुछ ना कुछ गड़बड़ करने की कोशिश करता रहता है। वो यहाँ नज़र आता है। यहाँ आपके परिवार के लोग कहीं ना कहीं आपसे कन्फ्यूज़न की एक एनर्जी मिलती है उनको कि आप शायद चाहते क्या है या आप कुछ नहीं चाहते हो। तो यहाँ आपको लेकर आपकी फैमिली सोच में पड़ गई है, तो इसको मेंटेन कीजिए। यहाँ आपकी फैमिली को अपने विश्वास में लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब आप कैसे उनको विश्वास में लेंगे? आपके अपने परिवार के एक उनकी ज़रूरियातों के ऊपर, उनकी फीलिंग के ऊपर, उनकी इमोशंस के ऊपर आप ध्यान दोगे तो आपके परिवार के लोगों को आपके ऊपर भरोसा आएगा, विश्वास आएगा। और जब कभी-कभी उनके साथ कभी एक हल्का फुल्का क्वालिटी टाइम भी बिताइए, जिससे उनको हंड्रेड परसेंट आपके ऊपर विश्वास आ जाएगा कि आप उनके लिए एक बेहतर और चुनिंदा पसंद हो और आप उनके लिए हमेशा अच्छा ही करोगे। इस तरीके से विश्वास में लेने की भावना आपकी होनी ही चाहिए। और वैसे ही आप बहुत ही बेहतरीन इंसान हो और आपके अंदर बहुत ही अच्छी, जो मैंने कहा आपकी तारीफ़ की कि आप बहुत ही बुद्धिशाली इंसान हो, तो आपको कोई नहीं तोड़ सकता है। इस वजह से ही वो आपके फैमिली को ही डिस्ट्रैक्ट कर रहे हैं, उनका ध्यान हटा रहे हैं आपकी तरफ। बार बार आपको लेकर एक उनकी एक अलग गुंजाइश रहे, एक डाउट की एनर्जी रहे, कंफ्यूजन की एनर्जी रहे, आपको समझ ना पाए, इस तरीके से ध्यान हटाने की कोशिश कर रहे हैं, तो इसका थोड़ा ध्यान दीजिए। ये बनावटी पर्सन आपको लेकर तो कुछ यहाँ करता हुआ नज़र नहीं आ रहा है, लेकिन ये आपके फैमिली को डिस्टर्ब करने की कोशिश कर रहा है, तो इसका थोड़ा ख्याल रखें। बाकी तो यहाँ आप सब कुछ ख्याल रख रहे हो, ध्यान दे रहे हो, वो तो यहाँ नज़र आ ही रहा है। तो यस, जो बनावटी पर्सन को आप पहचानना चाहते हो तो यहाँ मैं यही कहूँगी कि वो आपके एक आसपास के जो आपके फैमिली के लोग हैं, जो उन कहीं ना कहीं जिनके साथ मिलते जुलते हैं, तो उनके साथ वो बातचीत करते हैं, लेकिन आपके साथ बातचीत नहीं करते हैं, क्योंकि उनको डाउट है कि आपको पता चल जाएगा। क्योंकि आप बहुत ज़्यादा, जो मैंने कहा, बुद्धिशाली हो, तो आप तुरंत उनको पहचान जाओगे कि यही है जो मेरे परिवार में फूट डालने की कोशिश कर रहा है। तो वो आपके परिवार के साथ बातचीत करता है, लेकिन आपके साथ बातचीत नहीं करता है, तो पहचान जाओगे। यस, यहाँ एक्सेप्टेंस की एनर्जी है और लॉयल हार्ट। तो यही है कि आप अपनी एक्सेप्टेशंस किसी के ऊपर थोपते नहीं हो। आपका स्वभाव रियली में बहुत ही अच्छा है। आपका लोगों के साथ एक बहुत ही हल्का फुल्का जो एक जेन्युइन वे में आगे बढ़ने का जो एक नेचर है, वो लोगों को बहुत अभिभूत करता है, एक विश्वास दिलाता है कि कहीं ना कहीं आप बहुत ही बेस्ट पर्सन हो और बेहतरीन पर्सन हो, और वाकई में आप हो ही हो। और लॉयल हार्ट की एनर्जी आई है। तो जो मैंने कहा, आपके परिवार के विश्वास को तोड़ने की कोशिश कोई इंसान, ये जो बनावटी इंसान कर रहा है, तो उसको परख लीजिए, जान लीजिए, पहचान लीजिए कि वो कौन है, और फिर अपने लोगों को, यहाँ ये जो बनावटी इंसान है वो ज़्यादा कुछ आपके जीवन को ख़राब नहीं करेगा, लेकिन ये बनावटी इंसान बार-बार किसी न किसी पहलू को लेकर आपके परिवार में थोड़ी नोकझोंक या इधर-उधर करने की, परिस्थितियों को इधर-उधर करने की कोशिश कर रहा है, तो इसका ही ख्याल रखना है। इस वजह से चौकन्ने तो हमेशा रहना है, अवेयरनेस में तो हमेशा रहना है, जिसके चलते आपका अपने परिवार को लेकर जो विश्वास है वो कोई तोड़ ना पाए। इस वजह से मैंने आपको समझा दिया है कि अपने परिवार को अपने हाथ, अपने खुद के विश्वास में रखोगे तो ये आपके आसपास कोई भी इंसान होगा जो आपकी फैमिली को कभी भी भड़का नहीं पाएगा, तो अपनी फैमिली को अपने हाथ में रखिए। यहाँ ग्रीन स्टोन, हाँ थोड़ा कंट्रोल ज़रूरी है, इतना ध्यान रखो। ग्रीन स्टोन आपने चूज़ किया है तो यस, आपके जीवन में कोई बनावटी इंसान है, आपके आसपास कोई बनावटी इंसान है जिसके चलते आपको थोड़ा ध्यान रखना है, क्योंकि जो आप ये ग्रीन स्टोन की तरह हो वो लोगों को एक जेलसी की फील कराता है, उनको जेलसी होती है, जिसके चलते वो कहीं ना कहीं जेलसी की भावना में ही ये बहुत कुछ कर देते हैं दूसरे लोगों के लिए। उनके दिमाग, दिलो दिमाग में एक ईर्ष्या होती है, देश होता है, मैं क्यों नहीं कर पाया, ये क्यों कर रहा है। तो ये जो जेलसी है उसके चलते ही लोग कुछ ना कुछ ख़राब करने की कोशिश करते हैं। तो आप इस तरीके से हो, इस वजह से ही लोग कुछ ना कुछ क्रिएट करने की कोशिश करेंगे, लेकिन आप उसको सब कुछ संभाल लेंगे। जो मैंने कहा है उसके मुताबिक चलोगे तो आप सब कुछ संभाल ही लोगे। ये है reading. Do like, share, subscribe and comment. Love you, bye. Hi everyone, अब जिस किसी ने पाइल चूज़ की है ब्लू एंड वाइट स्टोन, तो चलिए देख लेते हैं कि क्या आपके आसपास कोई बनावटी इंसान है। पाइल टू जिस किसी ने भी चूज़ की है डिवाइन यूनिवर्स, बताइए। आप मुझसे पर्सनल रीडिंग बहुत आसानी से ले सकते हो, पचास रुपये से स्टार्ट होती है। बहुत सारे लोग मुझसे पर्सनल रीडिंग ले रहे हैं, उनको उनका जवाब भी मिल रहा है। इसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इंस्टाग्राम, फेसबुक और ईमेल आईडी की लिंक मिल जाएगी। इस तीनों में से किसी एक के ऊपर आपको मुझे सिर्फ मैसेज करना है और मेरा व्हाट्सअप नंबर आपको तुरंत ही मिल जाएगा। चलिए देखते हैं। यूनिवर्स, डिवाइन, पाइल टू, क्या उनके आसपास कोई बनावटी इंसान है? Self worth, wisdom, quest, release, isolation, okay, perfection, renewal, impartiality, gossip. ये जिस किसी की भी पाइल है वो इंसान बहुत ज़्यादा इमोशनल है। डेस्टिनी बहुत ही सेंसिटिव है, उनको छोटी छोटी बात के ऊपर भी बहुत ज़्यादा बुरा लग जाता है, वो छोटी बातों को भी नहीं सह सकता है। इस वजह से ओके, रीडिंग के थ्रू बताती हूँ, यहाँ से देख लेते हैं पहले। पीस, लॉयल हार्ट है, विश्वास तो है, community, no place like home and orphanage. Bottom of the deck हमारे पास है न्यू लाइफ। हम्म, तो अब यहाँ जो साइन आई है, जो मैंने कहा, ये जिस किसी की भी पाइल है वो इंसान बहुत ही सेंसिटिव है, बहुत ही इमोशनल है, जिसके चलते ही उनके जीवन में किसी भी तरह प्रॉब्लम क्रिएट होती है। कैंसर, पाइसेस, स्कॉर्पियो की एनर्जी परमानेंट है। एरीज, लियो, सैजिटेरियस की एनर्जी यहाँ सिर्फ सिक्सटी परसेंट है। टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन की एनर्जी परमानेंट है और यहाँ जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस की एनर्जी एटी परसेंट है। ओके, तो आप बहुत ज़्यादा इमोशनल होने की वजह से आपको बहुत ही जल्दी बुरा लगता है। लोग आपको समझते हैं लेकिन कभी-कभी आप लोगों को नहीं समझ पाते हो और सामने वाले का टोन आपको डिस्टर्ब करता है, वो यहाँ है। कहीं ना कहीं सामने वाले का टोन है, सामने वाले की बातें हैं, सामने वाले की एक एक्सप्रेशन है, सामने वाले की हाव हाव भाव है, वो आपको बहुत ज़्यादा टच ही फील कराते हैं। बहुत ज़्यादा आप एक दुखी हो जाते हो, हर्ट हो जाते हो और आप समझ नहीं पाते हो कि क्यों मैं, मैं ऐसा करता हूँ। हाँ, आप अपने आप के साथ भी कभी-कभी एक अपने आप को स्ट्रॉन्ग बनाने की कोशिश करते हो, इस वजह से अपने साथ भी कभी-कभी बातचीत करते हो कि नहीं, मुझे ऐसा फील नहीं करना है। लोग तो कहते रहेंगे इससे क्या है, इससे क्या होता है, हमें अपने मुताबिक ही रहना है। इस वजह से मैं आपको कहना चाहती हूँ कि आप कटे-कटे से रहते हो। लोगों के साथ आपको मिलना जुलना ज़रूर है, लेकिन जब मिलते हो तब ज़्यादा इफ़ेक्टिव हो जाते हो, ज़्यादा आपको फील होता है कि उसने मुझे ऐसा क्यों कहा था, इस तरीके से क्यों कहा था। इस वजह से आप अपनी ही धुन में अपने तरीके से ही रहना ज़्यादा पसंद करते हो। आपको ज़्यादा लोगों के साथ इन्वॉल्व होना इतना ज़्यादा पसंद नहीं है, ये जिस किसी की भी पाइल है। हाँ, एक बात ज़रूर है कि आपकी अपने लोगों के साथ आप बहुत ज़्यादा कूल और बिंदास हो।
आप अपने लोगों के साथ जितना वक्त बिताना चाहते हो बिताते हो, यानी उनके साथ हर तरीके की बातें शेयर करते हो, लेकिन कोई ऐसा इंसान जिनके साथ आप कभी भी एक बातचीत हुई है लेकिन बहुत ही कम हुई है, तो उनके साथ आपका एक घुलना मिलना बहुत ही वक्त लग जाता है। आपको नए लोगों के साथ घुलने मिलने में आपको वक्त बहुत ज़्यादा लगता है और वक्त के साथ साथ आप उनको जितना समझना चाहते हो उतना समझ भी नहीं पाते हो। तो अभी जो आपके जीवन में जो फ्रेंड होंगे वो आपके एक पास्ट के लाइफ यानी भूतकाल के ही होंगे। आगे जो आप आपने उनके साथ स्टडी की है, आपने उनके साथ वक्त बिताया है या आपने उनके साथ जॉब या बिजनेस किया है, तो वही लोग अभी भी आपके साथ ज्वाइन होंगे। नए लोगों के साथ आप इतना ज़्यादा घुलना मिलना एकदम से पसंद नहीं करते हो। नए लोगों के साथ आपको फ्रेंडशिप करने में बहुत ज़्यादा वक्त लग जाता है, बहुत वक्त लग जाता है। और जो आपके एक पास के फ्रेंड है उनके साथ भी आपकी एक जो एक फ्रेंडशिप है वो एक बहुत ज़्यादा गहरी है, ऐसा भी यहाँ नज़र नहीं आता है। मैंने कहा आप सिर्फ अपने परिवार के लोगों के साथ ही ज़्यादा से ज़्यादा वक्त बिताते हो, उनके साथ ही हर बातें शेयर करते हो। बाकी आसपास के कितने भी क्लोज़ लोग हो, फ्रेंड हो, कलीग हो या आपके वर्क प्लेस के लोग हो या कोई भी लोग हो, उनके साथ आपका वक्त नहीं कटता है, नहीं बीतता है, क्योंकि उनकी छोटी-छोटी या बड़ी बातें आपको बहुत ज़्यादा हर्ट कर जाती है, दुखी कर जाती है। तो हमारा सवाल है कि Kya Apke Aas Pas Koi Banawati Insan Hai? यहाँ आपके आसपास कोई बनावटी इंसान नहीं है, आपके आसपास कोई बनावटी इंसान नहीं है, लेकिन आपका स्वभाव जो सेंसिटिव है, जो हर एक इंसान के लेकर आपकी जो एक सोच है, आपके जो थॉट प्रोसेस है, वो कहीं ना कहीं चेंज होते रहते हैं कि इस इंसान ने मुझे इस तरीके से कहा है तो कहीं ना कहीं ये इंसान मुझसे जलता है या कुछ और ही उनके दिमाग में चल रहा है, तो मुझे इनसे दूर हो जाने में ही भलाई है। इस वजह से आप ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ भी ऑर्फनेट, यहाँ आइसोलेशन यानी एकलता, आप अकेले रहना पसंद करते हो, लेकिन ज़्यादा भीड़ भाड़ या ज़्यादा लोगों के साथ आपको रहना इतना ज़्यादा पसंद नहीं है। वो तो यहाँ आपके सारे ही कार्ड से ही पता चलता है। और कुछ लोग आपको कुछ बता देते हैं आपकी बातचीत के थ्रू, गॉसिप के थ्रू, तो आपको उस चीज़ में से, इस बातें में से बाहर निकलने में इतना ज़्यादा वक्त लग जाता है, आपको उस परिस्थिति में से रिलीज़ होने में वक्त लग जाता है। तो ये आपके एक सेंसिटिव नेचर में ही है। आपके बचपन से जो आपको एक जिस तरीके का वातावरण मिला है, जिस तरीके से आपको एक अलग तरीके से एक आप जो बड़े हुए हो उसके मुताबिक ही आपका एक स्वभाव हो चुका है। तो यहाँ यही है आपका एजुकेशन, आपका वातावरण, आपका संस्कार, हर तरीके से बचपन से जो कुछ भी मिला होता है उसके मुताबिक ही कोई भी एक पर्सन रिएक्शन देता है तो वैसे आप हो। सेंसिटिव हो, इमोशनल हो, लेकिन बहुत ही हिम्मती हो, बहुत ही बुद्धिशाली हो। लोग आपके साथ ज़्यादा से ज़्यादा इंटरेक्ट करना चाहते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा बातचीत करना चाहते हैं, कनेक्शन में आना चाहते हैं, आपके साथ बॉन्डिंग रखना चाहते हैं, लेकिन आप ही ज़्यादा लोगों के साथ रहना पसंद नहीं करते हो क्योंकि आप बहुत ही टैलेंटेड हो, बहुत ज़्यादा एक काबिलियत है आपके अंदर, बहुत सारी चीज़ों में प्रैक्टिकल भी हो, इमोशनल भी हो, सोशली लाइफ भी बहुत अच्छी है आपकी और आपका काम बहुत ही अच्छा होता होगा। आप हर चीज़ में बहुत आसानी से कर जाते हो, वो भी यहाँ है। और आप जिनका विश्वास जीतते हो वो लाइफ टाइम रहता है, क्योंकि आप किसी का दिल तोड़ना या किसी को हर्ट करना नहीं आता है आपको। आपका दिल बहुत ज़्यादा साफ है, इस वजह से ही आपके लिए फर्स्ट कार्ड आया है सेल्फ वर्थ। आपको सेल्फ वर्थ इशू है कहीं ना कहीं, आप बातचीत करते वक्त भी कहीं ना कहीं एक बहुत ही अजीब फीलिंग महसूस करते हो और कॉन्फिडेंस के साथ बातचीत करने में भी आपको, आप इतने ज़्यादा बुद्धिशाली हो, आप इतने ज़्यादा मैच्योर हो, टैलेंटेड हो, ज़िम्मेदार हो, समझदार हो, फिर भी आपको एक आपका कॉन्फिडेंस लेवल भी थोड़ा इधर उधर होता है, क्योंकि आपको एक बहुत सारे लोगों के बीच में भी एक थोड़ी प्रॉब्लम होती है, वो है यहाँ। तो ऐसे भी लोग दुनिया में हैं। तो यहाँ मैं यह यही कहूँगी कि आपके आसपास कोई बनावटी पर्सन नहीं है, इतना ध्यान रखो। आप इतने बुद्धिशाली हो, आप इतने समझदार हो, तो आपका कोई कुछ नहीं उखाड़ सकता है, कोई बिगाड़ नहीं सकता है, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा अवेयरनेस में भी हो, चौकन्ने भी रहते हो और आप बहुत ही स्मार्ट होने की वजह से लोगों के साथ ज़्यादा घुलने मिलना आपको बहुत पसंद नहीं है और अपनी बातें भी ज़्यादा यहाँ शेयर करते हो, लेकिन इस तरीके से शेयर करते हो जैसे लोगों को सामने वाले इंसान को पता ही ना चले कि आप किस तरीके से शेयर कर रहे हो, क्योंकि आपका बातचीत रखने का तौर तरीका भी बहुत ही भिन्न है। एक बुद्धिशाली से अपनी बातचीत रखते हो, जिसके चलते सामने वाले इंसान को आपकी बातें ऊपर से ही निकल जाती है, बहुत ज़्यादा गहरे तरीके से समझ में नहीं आती है। तो यस, आपके जीवन में कोई बनावटी इंसान नहीं है, कोई आपको लेकर कुछ भी बुरा नहीं सोचता है। लोग आपके साथ घुलने मिलना चाहते हैं, लोग आपके साथ आना चाहते हैं, लोग आपके साथ बातचीत करना चाहते हैं, लोग आपसे एडवाइस लेना चाहते हैं, लेकिन आप ही उनसे दूर रहना पसंद करते हो। और यहाँ मैंने एक बात नोटिस की है आपकी, ये जिस किसी की भी पाइल है, आप हमेशा अपने आप को ही खोजते रहते हो, डिस्कवर करते रहते हो, अपने आप को ही एक खोजना है, यानी अपने आप की काबिलियत क्या है, अपने आप की क्वालिटी क्या है, अपने आप में क्या खासियत है, क्या मैं और ज़्यादा ज्ञान प्राप्त कर सकता हूँ, क्या मैं और ज़्यादा सीख सकता हूँ, क्या मैं कुछ नया क्रिएशन कर सकता हूँ, वही आपका हंड्रेड परसेंट फोकस रहता है। आप किसी के ऊपर ज़्यादा ध्यान नहीं देते हो और किसी से आपको कोई मतलब नहीं है, आप किसी से जलते भी नहीं हो, आप किसी से डरते भी नहीं हो, आपको अपने आप में ही रहना है और आपके लिए घर ही बहुत ही सिक्योर प्लेस है। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा घर पर ही रहना पसंद करने वाले इंसान होंगे। हाँ, आपको घूमना फिरना भी पसंद है, घूमने फिरने में भी आप बहुत ही एक अलग अंदाज से, अलग ढंग से अपनी लाइफ को एंजॉय करते हो और जहाँ भी घूमते फिरते हो वहाँ भी अपना एक प्लेस को घर की तरह ही रखते हो, घर की तरह ही एक एंजॉय करते हो। तो यस, आप अपनी ज़िंदगी को बहुत अमेजिंग तरीके से जीते होंगे। ये जिसके से की भी पाइल है। यस, यहाँ मैं यही कहना चाहती हूँ कि आपके जीवन में बनावटी लोग नहीं आ सकते हैं, क्योंकि आप इतने ज़्यादा एक नेचुरल पर्सन हो कि कोई आपको लेकर कुछ सोचता ही नहीं है, कुछ कोई आपके लिए गलत सोचता ही नहीं है, क्योंकि आप जिस इंसान के साथ बातचीत करोगे उनके साथ जब तक बातचीत ख़त्म नहीं हो जाती है तब तक उनके साथ एंड तक बहुत ही स्वाभाविकता से बातचीत करोगे। फिर उनके साथ एंड मतलब आप उनके साथ फिर बिल्कुल भी एक जब भी बातचीत करनी आएगी तब आसानी से बातचीत करोगे, लेकिन फिर अपने तरीके से एक एक फ्रेंडशिप रखनी है, रिश्ता रखना है, बार बार फ़ोन करना है, मैसेज करना है, ये सब कुछ आपका नहीं है, सब कुछ कट एंड क्लियर, जिसके चलते सभी लोग आपके वर्क प्लेस के लोग हो वो आपको बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं कि ये हमारे साथ यहाँ बातचीत करेगा, लेकिन कभी भी एक सिर्फ वर्क के थ्रू ही बातचीत करेगा, ज़्यादा अपने रिलेशन, अपने परिवार, अपनी फैमिली को लेकर ज़्यादा बातचीत नहीं ही करेगा। आपके फ्रेंड्स भी आपको बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं कि आप बहुत ही नेचुरल पर्सन हो, आप किसी को लेकर कुछ बुरा सोचते ही नहीं हो, कुछ कभी चुगली की ही नहीं, कभी कि दूसरों को लेकर कुछ इंटरफेयर्स किया ही नहीं, तो फिर आपको लेकर क्या कोई आपके जीवन में इंटरफेयर करेगा या क्या कोई आपके जीवन को लेकर कुछ बुरा करेगा या बुरा सोचेगा, ये मुझे बताइए। बिल्कुल भी नहीं सोचेगा। बहुत ही अमेजिंग है आपकी लाइफ। यहाँ डेस्टिनी का कार्ड आया है और न्यू लाइफ का कार्ड आया है। यस, यहाँ एक बार एडवाइस आ रही है आपके लिए कि आप का जो स्वभाव है, ये जो सेल्फ वर्थ इशू है, वो जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ती चली जाएगी वैसे वैसे ये सेल्फ वर्थ इशू पूरी तरीके से दूर होते चले जाएंगे। लेकिन आपको भी खुद से, खुद की तरफ से थोड़ा अपने एफर्ट लगाना है। अपने आप में एक, आपको जो कुछ भी आता है इसके लिए हमेशा विश्वास बनाए रखिए, फेथ बनाए रखिए, जिससे आप अपने आप में एक अपनी गोर्जियस लाइफ, जो एक बेहतरीन लाइफ जो आप चाहते हो वो अभी भी है, लेकिन इससे भी बढ़िया होगी, क्योंकि आपको कॉन्फिडेंस का लेवल थोड़ा इधर उधर होता है, सेल्फ वर्थ इशू है इस वजह से। लेकिन ये सब कुछ आप जैसे जैसे लोगों के साथ इन्वॉल्व होंगे वैसे वैसे दूर होता चला जाएगा। थोड़ा अपने तरीके से कोशिश करनी ही पड़ेगी, इतना ध्यान रखो। और आपके डेस्टिनी आपके साथ है, आपको कोई कुछ नहीं उखाड़ सकता है, बिगाड़ सकता है, वो तो यहाँ डेफिनेटली है। यहाँ वाइट एंड ब्लू स्टोन आपने चूज़ किया, इसका मतलब ये होता है कि यहाँ सिर्फ आपके स्वभाव में जो एक आप थोड़ा खींचतान अपने तरीके से कर रहे हो, उसको थोड़ी आज़ादी दो, थोड़ा फ्रीडम दो, तो आपकी लाइफ इससे भी ज़्यादा अमेजिंग हो जाएगी। वो आपके लिए ज़रूरी है। ये है reading. Do like, share, subscribe and comment. Love you, bye.